तो ये आ गई है ROCKET अपनी दूसरे वाली और इसमें अपना काफ़ी सही सही सामान आया है। और ये सारे के सारे ड्रोन्स आने लग गए हैं यहाँ पे काम करने के लिए। आज मैं बिल्कुल नया गेम खेलने जा रहा हूँ और इस गेम का नाम है SURVIVING MARS। और इस गेम में जो अपना मिशन है वो है EARTH से जो है PLANET MARS पे जाना और वहाँ पे जो है COLONY सेटअप करना और वहाँ पे सारी चीज़ें प्रोवाइड करना अपने सिटीजन्स के लिए। सिटीजन्स या फिर उन्हें बोलेंगे मार्शियंस, जो EARTH से जितने भी लोग MARS पे जाके सेटल होंगे तो वहाँ पे जो है पहले उनके लिए बेसिक चीज़ें इकट्ठा करनी है, COLONY सेटअप करनी है और वहाँ पे सब चीज़ जो है क्रिएट करनी पड़ेगी। तो जो स्टार्टिंग का बेस तैयार करना है वो ड्रोन्स के थ्रू करना है और ROVERS के थ्रू करना है, जिन्हें रिमोटली कंट्रोल करना है। और यहाँ से अभी रॉकेट्स लेके जाने हैं काफ़ी सारी। अभी स्टार्टिंग में पहले एक ROCKET जाएगी, उसमें बेसिक सामान जाएगा, उसके बाद जो है पैसेंजर वाली रॉकेट्स भी जाएंगी, उसके बाद और PAYLOADS वाले ROCKET में बुला सकता हूँ। तो अभी जो है इसे स्टार्ट करते हैं और इसमें काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो अभी सबसे पहले तो जो अपनी COLONY MARS पे बनानी है उसका नाम देना है। तो इसका नाम मैं देता हूँ मंगलपुर, क्योंकि MARS को HINDI में मंगल कहते हैं, इसलिए COLONY का पहला अपना नाम रहेगा मंगलपुर। और मंगलपुर हो गया। मिशन स्पॉन्सर जो है INDIA कर देते हैं, कमांडर प्रोफाइल जो है ROCKET साइंटिस्ट ही रहने देते हैं। और इस गेम में जो है कमांडर मैं होऊंगा, क्योंकि मैं इस गेम को खेल रहा हूँ तो सारा कुछ मैं डिसाइड करूँगा। और COLONY लोगो में जो है अपना INDIA का लोगो लगाते हैं, ये अपना INDIA का लोगो यहाँ पे लगेगा, मतलब COLONY पे, MARS की पे और रॉकेट्स वगैरह पे। मिस्ट्री रैंडम रहते हैं, गेम रूल्स भी जो है अभी नन सेलेक्टेड है, यही रहने देते हैं। और बस अब नेक्स्ट करते हैं। और नेक्स्ट में जो है अपनी ये पहली ROCKET में क्या-क्या लोड जाएगा वो डिसाइड करना है। तो अभी जो पहली ROCKET की CARGO कैपेसिटी है वो पचास हज़ार के जी की है और फंडिंग जो अभी मिली है इस पूरे मिशन के लिए वो 4.7 बिलियन डॉलर्स की है। तो फंडिंग जो है ये ज़्यादा लग रही होगी, बट ज़्यादा नहीं है, क्योंकि एक छोटी सी चीज़ को भी जो है MARS पे भेजने में कई मिलियन डॉलर्स का खर्चा आता है। तो अभी इसमें जो स्टार्टिंग में पहले ROCKET में जा रहा है वो DRONE हब जा रहा है। DRONE हब क्या करता है, सारे ड्रोन्स को कंट्रोल करता है और काम असाइन करता है कि क्या काम करना है। एक मॉइस्चर वेपोरेटर है जो एटमॉस्फेयर से पानी प्रोड्यूस करता है। एक स्टिर्लिंग जनरेटर है जो वहाँ पे पावर प्रोवाइड करेगा स्टार्टिंग में। मॉइस्चर वेपोरेटर दो हैं, तो ये चार आइटम हो गए जो PREFABS में है, जो ऑलरेडी बने बनाए यहाँ से जा रहे हैं, वहाँ पे बस असेंबल करने हैं। उसके अलावा ड्रोन्स हैं तीन, और ये तीन जो छोटे ड्रोन्स हैं इनकी कॉस्ट भी नब्बे मिलियन डॉलर्स पड़ रही है, क्योंकि MARS के लिए सब चीज़ स्पेशल वहाँ के एनवायरनमेंट के हिसाब से बनानी पड़ती है। और ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, मतलब ये टेक्नोलॉजी काफ़ी एडवांस है, तो इसलिए जो है काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट आती है वहाँ भेजने में भी और बनाने में भी। और बाकी ड्रोन्स के अलावा इसमें पॉलीमर्स हैं बीस, मशीन पार्ट्स हैं पंद्रह, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं दस, ऑर्बिटल प्रोब दो हैं। ऑर्बिटल प्रोब जो है वहाँ पे MARS के एटमॉस्फेयर को स्कैन करेंगे और स्कैन करके ढूंढेंगे कि पानी कहाँ मिल सकता है, METAL कहाँ मिल सकता है, CONCRETE कहाँ मिल सकता है। तो अभी ये तो पूरा फुल है, तो पहले ROCKET के लोड में तो कोई भी चेंज करने की जरूरत नहीं है, ये सारा सामान चाहिए होगा। तो ये सारा सामान भेजते हैं MARS पे ROCKET के थ्रू।
और पहली ROCKET को लॉन्च करते हैं यहाँ से। और अभी स्टार्टिंग में साइट चूज़ करनी है कि MARS की कौन सी साइट पर जो है COLONY सेटअप करनी है। जैसे ये वाली है, यहाँ पे मेटल्स जो है काफ़ी सारे हैं, CONCRETE भी है और WATER जो है थ्री पॉइंट है, मतलब मैक्सिमम नहीं है। और यहाँ पे WATER मैक्सिमम है, मेटल्स का और CONCRETE का एक एक लेवल कम है। और पूरे MARS पे मैं कहीं पे भी चूज़ कर सकता हूँ, कस्टम साइट्स भी चूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे मेटल्स भी कम है, CONCRETE भी कम है और WATER तो जो है काफ़ी कम है। और इन वाले एरियाज़ में COLONY सेटअप करने में एक इशू रहेगा कि यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा ऊंचा नीचा है, तो अपने जो ड्रोन्स और रोवर्स हैं उनको काम करने में दिक्कत होगी। तो कोई प्लेन सा इलाका चूज़ कर लेता है जहाँ पे ज़्यादा ऊंचा नीचा ना हो। जैसे यहाँ पे यहाँ पे WATER की अवेलेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी खासी है, मेटल्स की और CONCRETE की कम है। मुझे मेटल्स की और CONCRETE की ज़्यादा चाहिए क्योंकि मेटल्स और CONCRETE ही सबसे ज़्यादा यूज़ में आने वाले हैं वहाँ पे अपनी सारी चीज़ों को क्रिएट करने के लिए। यहाँ पे CONCRETE कम है, इधर वाले पे CONCRETE सही है, मेटल्स कम है। कोई और साइड देखते हैं जहाँ पे मेटल्स और CONCRETE का लेवल सही हो। यहीं पे ठीक है, इलिसम बीटा पे, इलिसम बीटा पे ही जो है यहाँ पे सेटअप कर लेते हैं, तो इसको स्टार्ट करते हैं। तो ये अपनी साइट है और ये पूरा का पूरा एरिया है जो मुझे यहाँ पे डेवलप करना है। तो अभी वैसे यहाँ पे थोड़ा सा इशू तो है, यहाँ पे भी जो है ये ऊंचा नीचा काफ़ी ज़्यादा है, इधर अपने रोवर्स को दिक्कत होगी थोड़ी सी ना। और अभी ROCKET के लिए लैंडिंग साइट डिसाइड करनी है, तो लैंडिंग साइट अपनी ROCKET के लिए इधर कहीं भी चूज़ कर लेते हैं, यहाँ पे इधर कर लेते हैं। तो यहाँ पे अपनी ROCKET जो है उतर जाएगी और ROCKET ऑलमोस्ट रेडी है। और ये ROCKET जो है ऊपर वेट कर रही थी लैंडिंग साइट का, तो ROCKET यहाँ उतर चुकी है और ये अपने पहले रोवर्स और ड्रोन्स यहाँ पे आ चुके हैं। और ये रोवर्स और ड्रोन्स जो है काफ़ी सही लग रहे हैं। और अभी यहाँ पे वैसे रात का टाइम है, इसलिए जो है इनकी लाइट्स वगैरह ऑन है। तो ये है वो एरिया जो मैंने चूज़ किया है और अभी जो सॉकेट में सामान आया है वो सारा का सारा मैं लगाना शुरू करता हूँ। बट उससे पहले मेरे को यहाँ पे जो है पावर का इंतज़ाम करना है। वैसे एक जनरेटर तो अर्थ से जो है आया है इस ROCKET के अंदर, उसे लगाना शुरू करता हूँ। तो अभी यहाँ पे बिल्ड मेन्यू में जो है स्टर्लिंग जनरेटर पावर वाले में यहाँ पे आ रखा है। तो ये है स्टर्लिंग जनरेटर और ये अर्थ से मंगाया था, तो इसके लिए एक लोकेशन देख लेते हैं, इसके लिए लोकेशन कहाँ पे लगानी है। इसको पास में ही लगाना है क्योंकि केबल्स भी डालनी पड़ेंगी, जो तो सामान यहाँ पे लगाना है वो पावर केबल्स के थ्रू कनेक्ट करना पड़ेगा। तो इसको जनरेटर को इधर ही यहाँ पे यहाँ पे लगा देते हैं। तो ये ड्रोन्स जो है अभी बिल्ड करना शुरू कर देंगे इसको। जो सामान इसके लिए चाहिए, एक DRONE तो चल के जा भी रहा है। और क्या है, यहाँ पे जितना भी सामान है, मेटल्स वगैरह, CONCRETE वगैरह, उन्हें रखने के लिए मैं यहाँ पे जो है SPACE भी बना सकता हूँ। तो यहाँ पे जो है इनके डिपो बना सकते हैं, मतलब जैसे मेटल्स डिपो है तो यहाँ लगा देता हूँ। सारे मेटल्स जो है इसी पे आके इकट्ठे होंगे और यहाँ से ड्रोन्स जो है पिकअप कर लेंगे। और जितने भी मेटल्स यहाँ साइडों से निकाल के लेके आएंगे वो ड्रोन्स यहाँ पे ला के रखते रहेंगे और जब जरूरत होगी यहाँ से उठाते रहेंगे। और ऐसे ही मैं बाकी चीज़ों का भी बना देता हूँ, जैसे CONCRETE का भी एक इसके साथ ही लगा देता हूँ और उसके अलावा जो है और भी लगाने पड़ेंगे, जैसे ये रेयर मेटल्स वाला तो अभी नहीं चाहिए, फूड वाला बाद में लगाएंगे, पॉलीमर्स वाला लगा देता हूँ। पॉलीमर्स जो है अभी आए हैं तो पॉलीमर्स कुछ मंगाए हैं अर्थ से। उसके अलावा यहाँ पे जो है पॉलीमर्स की मैं बाद में फैक्ट्री भी लगा सकता हूँ। इलेक्ट्रॉनिक्स वाला भी एक लगा देता हूँ, इलेक्ट्रॉनिक्स वाला यहाँ पे लगा देता हूँ। और उसके अलावा एक और है ये फ्यूल वाला, तो फ्यूल वाला भी जो है यहाँ पे लगा देता हूँ। और अब करना क्या पड़ेगा, ये ROCKET वापस तब जा पाएगी जब यहाँ पे इसमें फ्यूल दोबारा से डाल पाऊँगा और फ्यूल जो है यहीं पे क्रिएट करना पड़ेगा। उसके लिए भी जो है फ्यूल के लिए आता है एक एक्सट्रैक्टर, वो मैं अभी लगाऊंगा। अभी फ़िलहाल तो ये ड्रोन्स जो है सारा का सारा सामान लेके आ रहे हैं। ये पॉलीमर्स वगैरह कहाँ से लेके आ रहे हैं? ये ROCKET से लेके आ रहे हैं या फिर वहाँ से कहीं से लेके आ रहे हैं? इसमें मेटल्स हैं, ये मेटल्स एक्सट्रैक्ट करना शुरू कर दिया क्या इन्होंने? अ, नहीं, अभी तो ये इसमें से ही अनलोड कर रहे हैं। ROCKET के अंदर से जो सारा सामान आया उसको अनलोड कर करके यहाँ पे रख रहे हैं। तो ये METAL पीस इन्होंने यहाँ पे रखने शुरू कर दिया है। और अब क्या करता हूँ, अब मैं बाकी चीज़ें जो PREFABs आई हैं, मतलब जो बना बनाया अर्थ से चार चीज़ें आई थी, उनको लगा देता हूँ। स्टीलिंग जनरेटर मैंने लगा दिया। अब ये DRONE हब है, DRONE हब लगा देता हूँ जो ड्रोन्स को कंट्रोल करेगा और इन्हें कमांड्स देगा। DRONE हब यहाँ पे लगा दिया, इसको भी केबल से कनेक्ट कर दूंगा। उसके अलावा जो PREFABs में एक और चीज़ आई थी वो थी मॉइस्चर वेपोरेटर, जो एटमॉस्फेयर से WATER प्रोड्यूस करता है। तो ये मैंने दो पीस मंगाए हैं, अभी फिलहाल दोनों पीसों को ही लगा देता हूँ और इन्हें जो है इन्हें भी यहीं पे इस साइड लगाता हूँ, दूसरे पीस को भी लगा देता हूँ। अब इन्हें केबल से कनेक्ट कर दूंगा। तो ये दो हैं, दो जो है काफ़ी अच्छा खासा WATER जनरेट कर देंगे। तो ये DRONE हब तो रेडी हो गया और ये जनरेटर भी रेडी हो गया, बस केबल से कनेक्ट करना है इनको। इलेक्ट्रिक केबल्स जो है इनके बीच में लगानी है, यहाँ से लेके जानी है इलेक्ट्रिक केबल इस तक। तो अभी इलेक्ट्रिक केबल यहाँ तक लगा दी और एक इलेक्ट्रिक केबल यहाँ से लेके जानी है इसमें और फिर एक लेके जानी है इसमें। ये भी जो है ड्रोन्स अभी आके बनाएंगे इन केबल्स को। ये केबल्स भी जो है ड्रोन्स ही क्रिएट करते हैं। DRONE आ ही रहे होंगे अभी, DRONE जो है काम पे लगे हुए हैं। और मैं जो दूसरी ROCKET बुलाऊंगा अर्थ से, उसमें जो है काफ़ी सारे ड्रोन्स मंगा लूँगा। तो ये ड्रोन्स जो है काफ़ी जल्दी जल्दी काम कर देंगे। अभी पाँच छः ड्रोन्स ही हैं, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है इन्हें जो है अभी ये वाला काम पहले कंप्लीट करना है, उसके बाद ये वाले काम पे लग जाएंगे। तो अभी इन्हें पहले सामान लोड करने देते हैं, उसके बाद एक तो यहाँ से चला भी गया काम करने के लिए, METAL पीस लेके गया है, METAL पीस लगा के यहाँ पे जो है काम करेगा। तो METAL पीस इसके बनाने के लिए लेके जा रहा होगा और ये इन्होंने यहाँ पे वायर्स तो बना दिए। तो ये यहाँ पे जो है वेपर एक्सट्रैक्टर से जो है पानी तो बनने लग गया, बट इस पानी को स्टोर करने के लिए कोई टैंक की कैपेसिटी चाहिए होगी। और ELECTRICITY यहाँ आ तो गई, यहाँ पे ELECTRICITY कंप्लीट आ नहीं रही क्या? ELECTRICITY अभी इनसफिशिएंट आ रही है क्योंकि ये जो जनरेटर है इसकी एक लिमिटेड कैपेसिटी है। तो यहाँ पे धूप सही निकलती है, इधर अपने सोलर पैनल सही काम करेंगे। ये लोकेशन पे यहाँ पे धूप तो मेरे को अच्छी खासी दिख रही है। अब यहाँ पे क्या करता हूँ, सोलर पैनल्स और विंड टर्बाइंस और लगा देता हूँ। तो पहले तो विंड टर्बाइन इधर की साइड यहाँ पे लगा देता हूँ और विंड टर्बाइन एक और लगा देता हूँ, दो विंड टर्बाइन लगा देता हूँ। विंड टर्बाइन से जो है पावर बनती रहेगी रात को भी, और सोलर पैनल से क्या है पावर रात को नहीं बनेगी, सिर्फ दिन दिन में बनेगी।
सोलर पैनल्स अभी तो वैसे शाम हो गई, पर फिर भी यहाँ पे सोलर पैनल्स इधर की साइड लगा देता हूँ और दो सोलर पैनल लगाता हूँ। दो विंड टर्बाइन हो गई तो पावर जो है अभी अच्छी खासी जनरेट होती रहेगी। और ये जो पावर जनरेट होएगी, जितनी भी एक्स्ट्रा पावर होगी उसको स्टोर करने के लिए भी जो है मुझे यहाँ पे लगाना पड़ेगा पावर एक्यूमुलेटर। ये जो है पावर को स्टोर करता है, मतलब एक तरह की बैटरी होती है, इसे भी जो है लगा देता हूँ। इसकी भी कैपेसिटी शायद 300 यूनिट्स की होती है, तो एक यहाँ पे लगा दिया और एक और लगा देता हूँ, दो लगा देता हूँ अभी। तो जो भी एक्स्ट्रा पावर है वो इनमें स्टोर होती रहेगी और जब अपनी विंड टर्बाइन या फिर सोलर पैनल या जनरेटर वगैरह काम नहीं कर रहे होंगे तब यहाँ से पावर मिल जाएगी। और एक जो है WATER टैंक लगाना है जिसमें पानी स्टोर होता रहे। तो ये रहा WATER टावर, एक WATER टावर यहाँ पे इस साइड लगा देता हूँ यहाँ पे। अब इन्हें जो है पाइप्स के थ्रू कनेक्ट करना पड़ेगा। ये पाइप यहाँ से लेके इस पे कनेक्ट कर दिया, एक इससे भी कनेक्ट कर दिया, तो ये पाइप्स का तो जो है कनेक्शन कर दिया। तो अब ये जो विंड टर्बाइंस है, सोलर पैनल्स हैं, बैटरी है, इन सब के बीच जो है कनेक्शन देने हैं और इन सबसे पावर जो है अपने जितनी भी ज़रूरत की चीज़ें हैं उन तक पहुँच सके, तो इसलिए जो है यहाँ पे इस वाली लाइन से कनेक्ट कर दूँगा। ये रही पावर केबल्स, तो पावर केबल्स का एक का कनेक्शन जाएगा इससे, एक इससे, एक इससे, ये दूसरी बैटरी पे, और फिर यहाँ से आ जाएगा अपनी इस वाली मेन लाइन के अंदर। तो अभी पावर थोड़ी सी इनसफिशिएंट है क्योंकि अभी सोलर पैनल्स बने नहीं है और विंड टर्बाइंस भी बनी नहीं है। अभी जब ये बन जाएंगी तो यहाँ पे प्रॉपर पावर मिलने लग जाएगी। तो अभी सोलर पैनल्स बन तो गए हैं और ये ऑन भी हो गए हैं क्योंकि धूप निकल आई है, बट अभी इनके बीच कनेक्शन नहीं हुए हैं, कनेक्शंस ड्रोन्स कर रहे हैं। और विंड टर्बाइंस क्यों नहीं बनी? विंड टर्बाइंस का तो अभी जो है काम भी स्टार्ट नहीं किया है। ये ड्रोन्स कहाँ बिजी हैं? मैं एक काम करता हूँ, दूसरी ROCKET मंगा ही लेता हूँ EARTH से, और वहाँ पे जो है ड्रोन्स का काफ़ी बड़ा ऑर्डर दे देता हूँ, काफ़ी सारे ड्रोन्स ले आता हूँ। CONCRETE अवेलेबल नहीं है इसलिए विंड टर्बाइन का काम शुरू नहीं हुआ। तो CONCRETE के लिए ये वाली लोकेशन है, यहाँ पे CONCRETE अवेलेबल है, जो आपने ऑर्बिटल प्रॉब ने स्कैन किया है तो उसने बताया कि यहाँ पे CONCRETE अवेलेबल है अच्छी खासी। तो यहाँ पे CONCRETE एक्सट्रैक्टर लगा देता हूँ। ये रहा CONCRETE एक्सट्रैक्टर और ये वाला यहाँ पे एरिया है जहाँ पे जो है CONCRETE अवेलेबल है। और CONCRETE एक्सट्रैक्टर को बनाने के लिए METAL पीस चाहिए और मशीन पार्ट्स चाहिए। METAL पीस भी अवेलेबल है और मशीन पार्ट्स भी अवेलेबल है। और अभी METAL पीस वैसे बचे हुए हैं, ये रहे काफ़ी सारे हैं। CONCRETE एक्सट्रैक्टर तो बन जाएगा, CONCRETE एक्सट्रैक्टर बन जाएगा तो CONCRETE भी जो है काफ़ी सारी निकलेगी, तो अपने बाकी काम जो है स्टार्ट हो जाएंगे जो जो CONCRETE से बनने हैं। तो ये कंप्लीट हो गया यहाँ पे CONCRETE एक्सट्रैक्टर। और अब क्या करता हूँ, इसको बस केबल से कनेक्ट कर देता हूँ क्योंकि इसको भी पावर चाहिए, ये भी पावर से ही चलेगा। और पावर इस लाइन से ले लेते हैं, यहाँ से इसको दे दिया पावर का। अब पावर मिलते ही जो है ये स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको पावर मिल गई और पावर मिलते ही ये जो है स्टार्ट हो गया। और अब यहाँ से जो है ये बाहर निकल के ऐसे रोलर टाइप का सा घूमना शुरू करेगा और इधर से CONCRETE निकालना शुरू करेगा।
अभी इसको पावर कम मिल रही है क्या? ये सही से काम नहीं कर रहा, काफ़ी स्लो स्लो काम कर रहा है। ठीक है चलो ये काम करने लग गया है। और इधर की साइड यहाँ पे जो है ऑर्बिटल प्रॉब ने क्या ढूंढा है, यहाँ पे इधर रिसर्च के लिए कुछ लगा सकता हूँ। और इधर कौन से कनेक्टेड नहीं है, इधर ये वाला कनेक्ट नहीं हुआ। अच्छा ये इसके चक्कर में कनेक्ट नहीं हुआ क्योंकि इसकी लाइन जो है विंड टरबाइन के थ्रू लेके गया हूँ मैं। एक काम करता हूँ, इसको डायरेक्ट लाइन दे देता हूँ, यहाँ से इसको दे देते हैं, यहाँ से इसको इसमें कनेक्ट कर देते हैं, तो डायरेक्टली कनेक्ट हो गया। और अभी इसमें WATER कितना आ गया, इसमें अभी स्टोर्ड WATER है बत्तीस लीटर। तो ये यहाँ पे शो कर रहा है पानी का लेवल अभी तो नीचे है, ये फुल हो जाएगा थोड़ी देर में। और ज़्यादा प्रोडक्शन होगी तो एक और ऐसा WATER टैंक लगा दूंगा। और CONCRETE भी जो है इससे बननी शुरू होगी होगी। अब मैं जो है दूसरी ROCKET मंगा लेता हूँ EARTH से, और उस ROCKET में जो है मुझे पहले तो ड्रोन्स मंगाने हैं काफ़ी सारे। अभी देखता हूँ और क्या क्या चीज़ चाहिए। वैसे तो ड्रोन्स की जो है सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, तो ड्रोन्स ही मंगा लेता हूँ। तो पॉलीमर फैक्ट्री भी लगानी है, वो देखना पड़ेगा PREFAB में आती है या फिर जो है वो यहीं पे मैं बना सकता हूँ। तो पॉलीमर फैक्ट्री प्रोडक्शन में ये भी पॉलीमर फैक्ट्री, और ये भी जो है मुझे EARTH से ही मंगानी पड़ेगी, मतलब EARTH से जो है पूरी कंप्लीट आएगी और यहाँ पे बस असेंबल करनी है। इलेक्ट्रॉनिक्स फैक्ट्री भी जो है EARTH से ही मंगानी पड़ेगी, मशीन पार्ट्स फैक्ट्री भी EARTH से ही मंगानी पड़ेगी। तो ये तीन चीज़ें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हैं, पॉलीमर फैक्ट्री, इलेक्ट्रॉनिक्स फैक्ट्री और मशीन पार्ट्स फैक्ट्री। और अभी जो है मुझे फ्यूल के लिए भी लगाना है यहाँ पे फ्यूल रिफाइनरी, और फ्यूल रिफाइनरी भी जो है EARTH से ही मंगानी पड़ेगी। और फ्यूल रिफाइनरी आ जाएगी तब मैं इस ROCKET को वापस भेज पाऊंगा यहाँ से, क्योंकि इस ROCKET को अभी वापस लॉन्च करने के लिए फ्यूल तो नहीं है। तो अभी नेक्स्ट ROCKET का ऑर्डर दे देता हूँ और फ्यूल रिफाइनरी भी जो है मंगा लेता हूँ। CARGO ROCKET है, CARGO ROCKET में PREFABs में जो है एक तो इलेक्ट्रॉनिक्स फैक्ट्री, एक मशीन पार्ट्स फैक्ट्री, एक पॉलीमर फैक्ट्री और एक फ्यूल रिफाइनरी। तो ये चार चीज़ें तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हैं। इन चार चीज़ों में पैंतीस हज़ार के जी का वेट हो गया, पंद्रह हज़ार के जी का वेट बचा है। तो पंद्रह हज़ार के जी के वेट में एक तो ये आर सी ट्रांसपोर्ट वाला ROVER चाहिए जो मेटल्स को एक्सट्रैक्ट करके और इकट्ठा काफ़ी सारे मेटल्स को रख के ला सकता है। तो इसका वेट दस हज़ार के जी है। इसके अलावा पाँच हज़ार के जी बचा है। पाँच हज़ार के जी में जो है और ड्रोन्स देख लेता हूँ कितने आ जाते हैं। एक एक हज़ार के जी का एक DRONE है, तो पाँच आ पाएंगे, पाँच ड्रोन्स हो गए, तो पचास हज़ार के जी जो है पूरा वेट हो गया। इसको लॉन्च करवा देता हूँ। अब ये ROCKET जो है EARTH से लॉन्च हो गई है, मैंने यहाँ से कमांड दे दी है। अब वो ROCKET आ जाएगी तो यहाँ पे फ्यूल का जो है बनाना शुरू करेंगे, और जब फ्यूल बनना शुरू हो जाएगा तब यहाँ से जो है इस ROCKET को मैं वापस भेज पाऊँगा, क्योंकि इस ROCKET को भी यहाँ से वापस भेजना है, क्योंकि इतनी ROCKET नहीं है कि मैं यहाँ पे ऐसे ही जो है ला के उन्हें वेस्ट करता रहूँ। तो ये ROCKET अभी चल चुकी है, वहाँ से चार परसेंट के आसपास ने डिस्टेंस कवर कर लिया है।
और ये तो आरसी कमांडर है, ये यहाँ पे खड़ा हुआ है और ऑर्बिटल प्रॉब जो है काम कर रहा है ऊपर स्कैनिंग का। ये मैंने जो सेक्टर यहाँ पे लगाया हुआ था यहाँ पे स्कैन हो रहा है और बाकी मैं इधर वाले सेक्टर्स को स्कैन करने में लगा देता हूँ। ये हो गए, ये, ये सारे सेक्टर से स्कैन कर लेता हूँ कि यहाँ पे क्या क्या अवेलेबल है, पता चल जाएगा। इधर वालों को बाद में करूँगा, इधर वालों को पहले कर लेता हूँ। बाकी एक विंड टर्बाइन भी बन गई है और विंड टर्बाइन ने भी जो है ELECTRICITY प्रोड्यूस करनी शुरू कर दी है। 5.9 यूनिट ये ELECTRICITY जनरेट कर रही है। और इसको क्या हो गया, इसको क्यों इतनी पावर कम मिल रही है, इनसफिशिएंट पावर क्यों है इसके लिए? केबल सही से कनेक्टेड तो है इसकी। अभी भी जो है ना देखता हूँ ELECTRICITY का कितना डिफरेंस आ रहा है। तो ELECTRICITY की जो टोटल प्रोडक्शन है वो 25.9 यूनिट्स है और डिमांड 18 है, तो इसको तो मिलनी चाहिए। इसको ELECTRICITY की क्या दिक्कत आ रही है? एक केबल और लगाता हूँ यहाँ पे ना, मेरे को लग रहा है केबल का थोड़ा सा इश्यू है, तो ये लो केबल एक और कनेक्ट कर दी। अब तो ELECTRICITY मिलनी चाहिए प्रॉपर। और वैसे यहाँ पे जो है ना METAL पीस काफ़ी सारे पड़े हुए हैं, जगह जगह जो ये पत्थर दिख रहे हैं इनसे METAL मिलेगा काफ़ी सारा। ये METAL पीसीस हैं और ये जो काफ़ी सारे हैं। अभी जो है अपने ड्रोन्स और आ जाएंगे तो इन सारे METAL पीसेस को मैं इकट्ठा करवाना शुरू कर दूंगा। और उसके अलावा यहाँ पे अभी CONCRETE का तो जो है एक ही एरिया है जहाँ पे मैंने एक CONCRETE एक्सट्रैक्टर लगा रखा है। बाकी और जगह भी जो है CONCRETE का मिल जाएगा तो वहाँ पे भी CONCRETE का लगा दूंगा। और इधर की साइड क्या है, यहाँ पे इधर की साइड भी कुछ है, इसको देखेंगे बाद में। तो यहाँ पे बढ़िया व्यू वगैरह दिखता है, इसीलिए यहाँ पे ये लोकेशन शायद सुटेबल है। अपने जो DOMES बनाने हैं जहाँ पे इंसान आके रहेंगे EARTH से, तो उनके लिए बढ़िया लोकेशन है यहाँ पे। और मेटल्स तो यहाँ पे काफ़ी सारा मिलने वाला है, मेटल्स का इशू नहीं होने वाला। तो अभी दूसरे ROCKET का वेट कर रहा हूँ मैं, जैसी वो आ जाएगी तो अपना काम थोड़ा तेज़ी से स्टार्ट हो जाएगा। तो अपनी दूसरी ROCKET भी आ चुकी है और ऊपर ऑर्बिट में घूम रही है, उसके लिए बस लैंडिंग लोकेशन सेट करनी है, वो नीचे उतर जाएगी। और इसे जो है यहीं पे उतार लेते हैं इसके साथ में ही। ये तो सारी ROCKET वापस जानी है, ये टेम्प्रेरी लैंडिंग लोकेशन है। और ये ROCKET बस आने वाली है, नीचे लैंड होने वाली है। तो ये ROCKET जो है ऊपर से आने लगी है, ये परछाई तो दिख रही है, ये उतरने वाली है बस। तो ये आ गई है ROCKET अपनी दूसरे वाली, और इसमें अपना काफ़ी सही सही सामान आया है। और अब इन दोनों रॉकेट्स को पहले वापस भेजने की तैयारी करनी है। ये आ गया ROVER जो ट्रांसपोर्ट कर सकता है सामान को यहाँ वहाँ पे। ये अपने 5 ड्रोन्स आ गए और बाकी जो मशीन्स पार्ट्स वगैरह या फिर जो PREFABs हैं वो इसके अंदर हैं, वो रोवर्स अभी अनलोड कर लेंगे। तो सबसे ज़रूरी तो ये वाला था। अभी इसको मैं लगा देता हूँ फटाफट से METAL एक्सट्रैक्ट करने पे। ये मेटल्स यहाँ पड़े हुए हैं, इन सारों पे लग जाएगा ये। ये आ गया यहाँ पे और ये अपने आप ही जो है यहाँ से मेटल्स को निकाल भी लेगा और लोड भी कर लेगा।
तो METAL पीसेस से निकालने शुरू कर दिया और यहाँ पे लोड करने शुरू कर दिए तो इसको लोड करने देता हूँ। जब यहाँ पे सारे METAL पीसेस निकाल लेगा तब इसको जो है वहाँ पे बुला लूँगा अपने बेस कैंप के पास। तो जब ये यहाँ से सारे मेटल्स एक्सट्रैक्ट कर लेगा तब यहाँ पे ला के रख देगा जहाँ पे मैंने लोकेशन सेट कर रखी है। इधर यहाँ पे METAL पीसेस की METAL पीसेस तो भी काफ़ी सारे हैं और CONCRETE भी जो है बने जा रही है। तो अपना ये रिसोर्सेज जो है पूरे अवेलेबल रहने चाहिए क्योंकि अभी तो जस्ट बेसिक शुरुआत है। यहाँ पे बहुत बड़ी COLONY बननी है और बहुत सारा सामान चाहिए होगा उसके लिए। अब क्या करता हूँ, मैंने जो PREFAB मंगाया है ना फ्यूल बनाने के लिए उसे काम पे लगा देता हूँ क्योंकि इन दोनों रॉकेट्स को मुझे वापस भेजना है क्योंकि ज़्यादा रॉकेट्स नहीं है हमारे सामान लाने के लिए। और रॉकेट्स जब वापस जाएंगी तो तब वहाँ से और रॉकेट्स जो है सामान लेके वापस आएंगी। तो अभी फ्यूल रिफाइनरी मंगाई है, फ्यूल रिफाइनरी लगा देता हूँ, इधर साइड में लगा देता हूँ यहाँ पे। ये यहाँ पे लगा दी फ्यूल रिफाइनरी। उसके अलावा जो है अपनी पॉलीमर्स की फैक्ट्री मंगाई थी, इलेक्ट्रॉनिक्स की मंगाई थी और मशीन पार्ट्स की मंगाई थी, इन तीनों को भी लगाता हूँ। तो ये जो अपनी फैक्ट्री है ही अभी ऐसे काम नहीं करेगी। अभी जब यहाँ पे इंसान आ जाएंगे तब ये फैक्ट्रियाँ काम करेंगी, मशीन पार्ट्स वाली, पॉलीमर्स वाली, तो इन्हें तब लगा लूँगा। और अभी बस थोड़ा सा तैयार करके पहला DOME सेटअप कर ही दूंगा, यहाँ पे बुला ही लूँगा मैं EARTH से जो है इंसानों को जो जो सेलेक्ट करूँगा। तो अभी जब EARTH से इंसानों को बुलाऊंगा तो उसमें भी जो है सिलेक्शन करना पड़ेगा कि यहाँ पे जियोलॉजिस्ट चाहिए, साइंटिस्ट चाहिए, इंजीनियर चाहिए, उस हिसाब से जो है सिलेक्ट करके यहाँ बुलाने पड़ेंगे। तो फिर यहाँ पे फालतू में किसी को बुला नहीं सकते ऐसे ही, क्योंकि यहाँ पे अभी काफ़ी टफ एनवायरनमेंट है। और ये अपनी फ्यूल रिफाइनरी तो बन चुकी है, इसको बस ELECTRICITY चाहिए, ELECTRICITY दे देता हूँ। ELECTRICITY के लिए केबल्स यहीं से ले लेते हैं। और अभी जो है पावर की प्रोडक्शन हो गई है कम और डिमांड है ज़्यादा, 21.8 यूनिट्स पावर प्रोड्यूस हो रही है और डिमांड है 23 यूनिट्स। क्योंकि रात का टाइम है, सोलर पैनल्स बंद हो गया, ये काम नहीं कर रहे हैं। अभी पावर के लिए मुझे और देखना पड़ेगा, पावर के लिए और कोई पावर जनरेटर लगाने पड़ेंगे। विंड टर्बाइन है, सोलर पैनल्स है, और ये तो पावर केबल्स हो गई, ये पावर स्विच है, तो और तो कोई नहीं है। विंड टर्बाइन और सोलर पैनल्स का ही यूज़ करना पड़ेगा फिलहाल तो, मुझे अभी बाद में देखेंगे और कोई ऑप्शन मिलेगी तो। विंड टर्बाइन और लगा देता हूँ, विंड टर्बाइंस लगा सकता हूँ। विंड टर्बाइंस से जो है पावर अच्छी खासी बन जाएगी, क्योंकि रात को पावर काफ़ी ज़्यादा चाहिए और सोलर पैनल्स रात को काम कर नहीं रहे। तीन विंड टर्बाइंस का और लगा दिया है। और अभी जो है ड्रोन्स काम पे लगे हुए हैं, कुछ ना कुछ काम कर ही रहे हैं। इस तो ज़्यादातर तो ये सामान ही ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं यहाँ पे, और, और कुछ काम तो नहीं कर रहे, बट ये अब इधर आ गए हैं बनाने, CONCRETE लेके आ रहे हैं इधर बनाने के लिए। अभी तो वैसे धूप भी निकल आई है और मैं थोड़ा इनकी स्पीड तेज़ कर दिया काम करने की, तो फटाफट से ये काम कर देंगे। सोलर पैनल्स भी ओपन हो गए हैं।
एक विंड टर्बाइन तो बन भी गई और चालू भी हो गई, और इसे बस पावर केबल से कनेक्ट करना है। पहले इन दोनों को ही बनने देता हूँ। एक और भी बन गई और एक ये रह गई। पांच विंड टर्बाइंस जो है अब अपनी रेडी है, दो तो कनेक्टेड है और इन तीन को कनेक्ट करना है।
Anomaly scan.
तो एक केबल यहाँ से जाके इसके अंदर, एक केबल इसके अंदर और इसकी सप्लाई आ जाएगी इसके अंदर। सारी विंड टर्बाइंस वगैरह सब कनेक्ट हो चुकी है। तो अब जो टोटल प्रोडक्शन हो रही है 49.5 यूनिट्स की हो रही है और डिमांड 23 की है। और अपनी जो ये STORAGE वाली बैटरी है ये भी जो है फुल हो चुकी है चार्ज दोनों की दोनों। तो इन दोनों बैटरीज में 400 यूनिट ELECTRICITY तो अभी सेव है। ये और लगा देता हूँ मैं यहाँ पे, दो और लगा देता हूँ, तो काफ़ी अच्छी खासी जो है ना ELECTRICITY सेव होके रहेगी, ताकि जो है जब अपना डिमांड ज़्यादा हो तो तब मैं यहाँ से जो है पावर ले सकूँ। तो ये दो और लगा दी, इन्हें बनने देता हूँ, उसके बाद पावर से कनेक्ट कर दूंगा। तो ये जो फ्यूल जनरेटर है ये तो स्टार्ट हो गया है, बट इसे जो है पानी चाहिए होगा। तो पानी का मैंने जो है टैंक यहाँ पे लगा तो रखा है, इससे पानी ले लेते हैं क्योंकि पानी से ही ये जो है फ्यूल बनाएगा। तो अभी एक लाइन जो है पानी की यहाँ से लेके आनी पड़ेगी, इससे कनेक्ट करके ये यहाँ से पूरा लाइन घुमा के लानी पड़ेगी। इधर लाइन कनेक्ट कर दी, अब ये लाइन बन जाएगी। उसके बाद जो है ये फ्यूल बनाना शुरू करेगा और फ्यूल बनाना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो अपनी ये ROCKETS यहाँ पे अटक जाएंगी। और इधर से तो लाइन कनेक्ट हो गई, इधर से देख लेता हूँ यहाँ से लाइन कनेक्ट हुई है या नहीं हुई। यहाँ से भी कनेक्ट हो गई, इधर से पानी जाना शुरू हो गया होगा इधर। अभी तो सप्लाई शुरू नहीं हुई है। और ये दोनों बैटरीज भी बन चुकी हैं और ये थोड़ा नीचे की तरफ को क्यों चली गई है, तो इन्हें कनेक्ट कर दूं तभी तो ये पावर को सेव करेंगी। ये इससे कनेक्ट हो गई, ये कनेक्ट हो गई। और अभी देख लेते हैं क्या होता है, जब इसमें बैटरी चार्ज हो जाए तब ये ऊपर आते हो। अभी इसमें पावर नहीं है इसलिए जो है नीचे है। और इसको क्यों नहीं मिली अभी पानी की सप्लाई? पानी इसमें आ क्यों नहीं रहा? पानी तो इसमें पूरा फुल भरा हुआ है। ओ, ये लाइन बीच में कनेक्ट नहीं हुई है, इस चक्कर में नहीं जा रहा। ये लाइन बीच में यहाँ से रह गई है। तो ये वाला पाइप जो है एक्स्ट्रा बन गया है, थोड़ा घुमा के जाना पड़ा क्योंकि यहाँ से लाइन जा नहीं रही थी। इस वाले को हटा देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है। ये थोड़ा सा पाइप जो है यहाँ से घूम के गया है। तो जब ये वाला अभी कनेक्शन बन जाएगा उसके बाद फ्यूल रिफाइनरी भी काम करना शुरू कर देगी। और वैसे यहाँ पे जो है ड्रोन्स ने बनाना शुरू कर दिया है, हो गया। और इधर जो है WATER भी आना शुरू हो गया और इसने जो है काम भी स्टार्ट कर दिया है। और बाकी यहाँ पे मैं जो है ना और चीज़ों पे रिसर्च भी करने पे लगा देता हूँ। अभी क्या है, इंजीनियरिंग पे भी कर लेते हैं, रोबोटिक्स पे भी कर लेते हैं, और सोशल वाले की ज़रूरत नहीं है, सोशल वाले का बाद में करेंगे। और ये क्या है, मैग्नेटिक फिल्टरिंग, ये है मैग्नेटिक फिल्टरिंग पे भी रिसर्च पे लगा देता हूँ। तो तीन चीज़ों की रिसर्च का मैंने जो है और क्यू कर दिया है। तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल रिसर्च 88% कंप्लीट हो चुकी है WATER रिक्लेमेशन पे, और तीन मैंने और शेड्यूल कर दिए हैं।
और यहाँ पे फ्यूल भी जो है बनना स्टार्ट हो गया होगा और ये हो गया, यहाँ पे फ्यूल भी जो है आ रहा है। और ये गैस के छोटे सिलेंडर टाइप के से हैं, ये WATER से वैसे एक्सट्रैक्ट कर रहा था, हाइड्रोजन या OXYGEN ही होगी, कुछ OXYGEN होगी जहाँ तक है मेरे को लग रहा है। तो ये DRONE जो है इस फ्यूल के टैंक को लेके जा रहा है और रॉकेट्स में लोड कर रहा है। अभी रॉकेट्स में लोड कर रहा है या फिर यहाँ पे रख रहा है? यहाँ पे तो नहीं रख रहा, यहाँ पे तो मैंने बना ही नहीं रखा, ROCKET को ही लोड कर रहा है क्योंकि फ्यूल्स के लिए तो अभी मैंने यहाँ पे जो है डिपो बनाया नहीं है, फ्यूल्स के लिए भी डिपो बनाना है। और ये इस ROCKET में ही लेके जा रहा है और रॉकेट्स को ऐसे पचास चाहिए अभी, तो इस वाले में तो एक भी नहीं है, पचास हो जाएंगे तो ये वापस जा पाएगी। इतना फ्यूल तो चाहिए अर्थ से जो है MARS तक TRAVEL करने के लिए और वापस जाने के लिए। अभी इसमें दो आ चुके हैं ये फ्यूल के जो डब्बे हैं, पचास हो जाएंगे उसके बाद जो है इसे वापस भेजूंगा यहाँ से। और वैसे मैं यहाँ से सामान एक्सट्रैक्ट करके ना एक्सपोर्ट भी कर सकता हूँ, यहाँ से अर्थ पे भेज सकता हूँ। वो वाला काम तो बाद में होगा जब यहाँ पे अपनी फैक्ट्रीज वगैरह स्टार्ट हो जाएंगी। और मैंने देखा ये अपने कुछ जो DRONE हैं काम ही नहीं कर रहे हैं, ऐसे खाली खड़े हुए हैं ये वाले जैसे। तो ये आरसी कमांडर तो था इनका, ये इससे जो है असाइन नहीं हो रखे क्या? इन्हें असाइन कर देता हूँ, इन्हें भी काम पे लगाता हूँ। ये खाली खड़े हैं ऐसी, यहाँ बुला तो लिया, अब देखते हैं ये काम करवाता नहीं करवाता इनसे। और जो ये एक ये ऐसे खाली खड़ा हुआ है ना, इसको तो इससे कर देता हूँ असाइन, ये इस वाले कमांड सेंटर से चल जाएगा। और एक यहाँ खाली खड़ा हुआ है DRONE, इसको भी जो है इस वाले कमांड सेंटर से जो है कनेक्ट करता हूँ। और यहाँ भी खाली खड़ा हुआ है, काफ़ी सारे ड्रोन्स तो जो है खाली खड़े हुए हैं। आ तो रहा है इधर से निकल के एक, ये रहा यहाँ से निकल के आ रहा है। और ये जो बैटरीज हैं ये अब ऊपर की तरफ आ चुकी हैं। और मेरे को स्टार्टिंग में यही लगा था कि जब इनमें पावर नहीं होती तब ये जो है नीचे चली जाती हैं, और जब इनमें पावर स्टोर हो जाती है तो ये ऊपर की तरफ को आ जाती हैं। जैसे ये दोनों भी जो है ऊपर आ गई हैं, तो मतलब इनमें अब हंड्रेड परसेंट स्टोर्ड पावर है और जितनी जितनी पावर स्टोर होती है उतना उतना ये ऊपर आती रहती हैं। अब ये इनकी मैक्सिमम हाइट है और फिफ्टी परसेंट होती तो ये आधे हाइट पे होती, और जब ये खाली जाएंगी तो नीचे चली जाएंगी। और देख लेते हैं और क्या क्या ज़रूरत की चीज़ें है जो यहाँ लगाऊंगा। और उसके बाद जो है जब प्रॉपर ये स्टार्टिंग वाला बेस रेडी हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे DOME लगाऊंगा और DOME के अंदर हम इंसानों के रहने के लिए घर बनेंगे और वहाँ पे जो है फील्ड्स भी बनेंगे कुछ, जहाँ पे जो है खाना वगैरह उगा सकते हैं, प्लांट्स वगैरह। और शायद वहाँ पे जो है और कुछ सर्विसेज का भी मैं लगा सकता हूँ, रेस्टोरेंट या फिर जो है पब वगैरह, जहाँ पे जो है काम दे सकता हूँ मैं कुछ को करने के लिए। क्योंकि यहाँ पे जब इंसानों को बसाना है तो उनके लिए जो है काम भी चाहिए होगा और फैसिलिटीज़ भी देनी पड़ेगी। बट उससे पहले सारी चीज़ें एक बार पक्का कर लेनी है कि सब कुछ ठीक है, तब यहाँ पे जो है इंसानों को बुलाना है। और उसके बाद यहाँ पे OXYGEN बनाने के लिए भी कुछ ना कुछ चाहिए होगा, क्योंकि जो DOME बनाऊंगा उनके अंदर OXYGEN सप्लाई करना पड़ेगा। और अभी मैं एक बार दिखा भी देता हूँ वो DOME कैसे हैं, और एक बार एक लगा भी देता हूँ एक लोकेशन इधर की साइड में वो ठीक लग रही है। और अभी तो मेरे को एक ROVER और बुलाना है, वो होता है आरसी EXPLORER. वो जैसे जो भी है एनोमलीज मिलती हैं, जैसे ये यहाँ पे कुछ ऑर्बिटल प्रॉब ने स्कैन किया है, बट ऑर्बिटल प्रॉब ने खाली स्कैन किया है कि यहाँ पे कुछ है, अब वो उसको पास से जाके स्कैन नहीं कर सकता क्योंकि ऑर्बिटल प्रॉब तो ऊपर ऑर्बिट में जो है घूम के स्कैन कर रहा है। तो उसके लिए आरसी EXPLORER वाला जो है ROVER होता है जो यहाँ पास में जाके इसको पूरा स्कैन कर सकता है कि एग्जैक्टली यहाँ मिला क्या है। और DOME है ये वाले, अभी जैसे ये बेसिक DOME एक मैं लगाना चाहूँ तो इधर की साइड लगा सकता हूँ, यहाँ पे ये रहा। अंदर इसमें जो है प्रॉपर जगह है, ये ऊपर से ग्लास का रहेगा और यहाँ पे जो है प्लांट्स वगैरह भी लगा सकते हैं, घास भी लगा सकते हैं और घर भी बना सकता हूँ। तो एक DOME में जो है कुछ लिमिटेड कैपेसिटी होती है, शायद 20 या 25 की, इतने जो है इंसान रह सकते हैं। और ऐसे काफ़ी सारे मैं DOME शेप के स्ट्रक्चर बना बना के उनमें जो है काफ़ी सारे इंसानों को यहाँ बसा सकता हूँ, जगह की तो कोई कमी ही नहीं है। और ये सारे के सारे ड्रोन्स आने लग गए हैं यहाँ पे काम करने के लिए। ये सामान लेके आ रहे हैं रॉ मटेरियल, वहाँ से इस DOME को बनाएंगे। और इस DOME में पानी भी सप्लाई करना है, OXYGEN भी सप्लाई करनी है, ELECTRICITY भी सप्लाई करनी है। और इन डोम्स को मैं आपस में भी कनेक्ट कर सकता हूँ, जैसे मैंने मैंने यहाँ पे 2 या 3 बनाए तो इनको आपस में एक TUNNEL के थ्रू कनेक्ट कर सकता हूँ। तो इनमें जो है आपस में जो है अपने जितने भी मार्शियंस हैं वो सारे के सारे जो है एक दूसरे DOME में जा सकते हैं। अभी ये अंदर ला ला के सामान रख रहे हैं DRONE यहाँ पे। और वैसे तो जो है मैंने इनकी थोड़ी स्पीड तेज़ कर दी है काम करने की, जल्दी से काम करके इसको बना देंगे। अभी अपने पास स्टॉक में जो है 38 पीस METAL के हैं और 79 CONCRETE के हैं। फूड तो अभी है ही नहीं। और ये रेयर मेटल्स वगैरह जो यहाँ पे फाइंड करूँगा बाद में उन्हें मैं एक्सपोर्ट कर सकता हूँ वापस EARTH पे, तो उसका भी जो है मुझे यहाँ पे कुछ ना कुछ अमाउंट मिल जाएगा। ELECTRICITY 39.5 प्रोड्यूस हो रही है, डिमांड 23 है। और ELECTRICITY की डिमांड अभी अच्छी खासी बढ़ जाएगी जैसी मैं ये DOME बनाऊंगा और इसके अंदर इंसान आके बसेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ELECTRICITY की डिमांड हो जाएगी। और अभी तो काफ़ी सारी चीज़ें लगानी है, ये तो काफ़ी कम प्रोडक्शन है, ELECTRICITY प्रोडक्शन के लिए मुझे और भी काफ़ी सारी चीज़ें लगानी पड़ेंगी। तो इसका सारा रॉ मटेरियल तो ऑलमोस्ट आ चुका है, थोड़े बहुत CONCRETE के पीस रह गए हैं। अभी ये जैसे ही आ जाएंगे वैसे ही जो है ये बन जाएगा। और अभी एक पीस और रह गया CONCRETE का, बस ये भी आ गया, तो ये बनना स्टार्ट हो गया है। तो वहाँ पे जो है सारे ड्रोन्स लग गए हैं इसको बनाने में। और ये ऊपर ग्लास का स्ट्रक्चर आ गया है इसका, और ये बन चुका है। और ये अंदर इसमें घास भी उगा दी है और यहाँ पे जो है ये लाइटें वगैरह हैं। और अभी ये खाली एरिया है पूरा का पूरा। अब मैं यहाँ पे जो भी चीज़ लगाने की है वो लगा सकता हूँ। अभी जो है नो लाइफ सपोर्ट लिखा रहा है क्योंकि इसमें OXYGEN की सप्लाई नहीं दी मैंने अभी, और अभी इसमें ELECTRICITY भी नहीं है। तो पहले तो उसको मैं ELECTRICITY दे देता हूँ, यहाँ से लाइन से कनेक्ट कर देता हूँ ELECTRICITY के लिए। ELECTRICITY के लिए पावर केबल लेके आनी है, पावर केबल यहाँ से ले आते हैं। इधर क्या है, ब्लॉकिंग ऑब्जेक्ट यहाँ से लानी पड़ेगी।
ये पावर केबल हो गई। और पानी चाहिए, पानी का तो टैंक यहीं पे है, पानी तो इसी से चला जाएगा।
Resources are low.
ये पानी का है, इसे कनेक्ट कर देते हैं यहाँ पे, ये पानी की लाइन होगी। और OXYGEN का अभी जनरेट करने का मेरे पास है नहीं, तो OXYGEN का जनरेट करने के लिए देखना पड़ेगा क्या चाहिए होगा। ये MOXIE वाला है, MOXIE से जो है OXYGEN जनरेट कर सकते हैं, तो ये MOXIE जनरेटर है, MOXIE जनरेटर यहाँ पे लगा देता हूँ, इससे जो है OXYGEN मिल जाएगी। और MOXIE जनरेटर के लिए क्या क्या चाहिए, इसके लिए तो METAL पीस चाहिए, तो ड्रोन्स लेके आ तो रहे हैं, इसको तो फटाफट बना देंगे। इसको एक पावर देनी होगी और इसको जो है WATER लाइन से कनेक्ट करना पड़ेगा, शायद इसको WATER चाहिए होगा। अभी जब एक बार बन जाएगा तो पता चल जाएगा इसका।
Research complete.
तो इसको जो है सिर्फ पावर ही चाहिए, अभी पावर का ही दिख रहा है, तो ये एटमॉस्फेयर से ही OXYGEN बना देगा। पावर के लिए पावर केबल है और इसको पावर यहाँ से ले जाता हूँ, बस सीधा लाइन चली जाएगी। और अभी जो है ना पावर भी इनसफिशिएंट पड़ गई है और WATER भी इनसफिशिएंट पड़ गया है। तो ये WATER वाले जो अपने दोनों जनरेटर हैं, ये तो WATER ग्रिड में जो है 1.2 प्रोडक्शन हो रही है, क्योंकि ना WATER ग्रिड ऐसे है कि एक ये प्रोड्यूस कर रहा है 0.6, तो दो हैं इसलिए 1.2 प्रोड्यूस कर रहे हैं। ऐसे मुझे और लगाने पड़ेंगे क्योंकि अभी पानी की कमी पड़ने लग गई है। और ये जो है और मैं इसलिए नहीं लगा सकता क्योंकि मेरे को EARTH से मंगाने पड़ेंगे। और WATER के लिए कुछ और देखता हूँ, WATER के लिए कुछ और भी तो होगा यहाँ पे बनाने के लिए। WATER एक्सट्रैक्टर है, ये OXYGEN टैंक है, OXYGEN टैंक भी अभी लगाना ही पड़ेगा। WATER एक्सट्रैक्टर जो है ये अंडरग्राउंड डिपॉजिट से WATER निकाल सकता है, बट यहाँ पे WATER अवेलेबल कहाँ पे है वो रिसर्च हुई होगी तो उससे पता चला होगा। यहाँ पे नीचे कहीं पे पानी तो अवेलेबल होगा। अभी ये और सेक्टर से स्कैन हो रहे हैं तो इनसे पता चलेगा पानी अवेलेबल है या नहीं है। पानी तो था इस एरिया में जब अपने ऑर्बिटल प्रॉब ने स्कैन किया था तभी मैं यहाँ पे आया था।
Anomaly found.
अनोमलीज तो काफ़ी सारी फाउंड हुई हैं, तो ये हो सकता है पानी भी हो इन जगहों पे, बट इन्हें स्कैन करने के लिए जो है मुझे देखना पड़ेगा। और ये अपना एक ROVER यहाँ पे क्या कर रहा है, ये ये इधर मेटल्स फाइंड आउट करने गया था ना, इसको बुला लेता हूँ, इसको यहाँ बुलाता हूँ। ये वहाँ पे जो है खाली खड़ा हुआ है, हाँ आ रहा है इधर से। और अब जो है मुझे ना आरसी EXPLORER भी मंगाना पड़ेगा, जो EXPLORER वाला ROVER है। तो अब एक ROCKET को फटाफट से यहाँ से वापस भेजता हूँ और आरसी EXPLORER मंगाता हूँ, ताकि जो एनिमलीज फाउंड हुई है वहाँ पता चल सके कि वहाँ पानी है या नहीं है। और वहाँ पानी होगा तो मुझे WATER एक्सट्रैक्टर लगाना पड़ेगा क्योंकि पानी अब कम पड़ने लग गया है। और इसका अभी कनेक्शन पावर का दिया नहीं इन्होंने, तो दे रहे हैं, बनाए तो लग गए हैं।
और ये स्टार्ट भी हो गया। इसको पानी नहीं चाहिए, इसको खाली पावर ही चाहिए और ये OXYGEN प्रोड्यूस करनी इसने स्टार्ट कर दिया। अब बस यहाँ से OXYGEN मुझे पहुँचानी है इन वाले डोम्स के अंदर, बट अभी पहुँचाने की ज़रूरत नहीं है, अभी तो कोई इंसान थोड़ा रह रहा है वहाँ पे। तो अभी इस OXYGEN को मैं स्टोर कर लेता हूँ OXYGEN टैंक के अंदर। ये है OXYGEN टैंक यहाँ पे। OXYGEN टैंक के लिए चाहिए METAL METAL पीस तो है। अभी ये रोवर्स फटाफट काम कर रहे हैं, यहाँ पे लेके आ गया METAL पीस, इसको बना देते हैं। उसके बाद इसमें जो है यहाँ से एक लाइन कनेक्ट करनी पड़ेगी। अभी तो ये OXYGEN यहाँ से बाहर निकल के जा रही है, कहीं नहीं जा रही है OXYGEN, ऐसे वेस्ट हो रही है। यहाँ से एक पाइप कनेक्ट करके इसको दे दिया। ये OXYGEN अब यहाँ से जो है इधर की साइड आ जाएगी। हो गया कनेक्ट, तो OXYGEN इसके अंदर सेव होने लग गई अब। और फ्यूल कितना आ गया, 48 डब्बे हो गए, दो डब्बे और चाहिए बस। इस ROCKET को मैं वापस लॉन्च कर दूंगा, ये वापस चली जाएगी EARTH पे। तो 50 पूरे फ्यूल के इसमें जो है डब्बे हो चुके हैं। तो अब जो है इसको वापस भेजने का टाइम आ गया है और इसको जो है वापस रिटर्न कर देता हूँ। और अभी रिसोर्सेज क्या पड़े हैं इसके अंदर जो अनलोड नहीं हुए? मशीन पार्ट्स हैं इसके अंदर अभी, वो अनलोड क्यों नहीं करे इसमें से? अच्छा, मशीन पार्ट्स के लिए ना मैंने यहाँ पे डिपो नहीं बनाया है, मतलब STORAGE के लिए, इसलिए ड्रोन्स ने अनलोड ही नहीं करे। तो मशीन पार्ट्स भी इसमें से जो है निकलवा लेता हूँ। मशीन पार्ट्स के लिए ये वाला है, ये यहाँ पे लगा देता हूँ। फटाफट अनलोड करो इसको, जो है मुझे वापस भी भेजना है। और ये आ तो गए DRONE यहाँ पे अनलोड करने के लिए। हाँ, ये लाने लग गए हैं, ये एक तो लेके भी आ गया। और अब तो खाली हो गया, सारे मशीन पार्ट्स अनलोड कर लिए हैं इन ड्रोन्स ने। अब इसको वापस भेजता हूँ। तो हो गई ये रेडी वापस जाने के लिए।
Milestone achieved.
और बस अब ये यहाँ से चली जाएगी EARTH पे वापस, और वहाँ से फिर जो है अब मैं कुछ इंसानों को बुलाऊंगा वहाँ से, और CARGO वाला भी कुछ लोड मंगाना है। तो एक ROCKET तो गई और दूसरी को भी थोड़ी देर में भेज देंगे। और इसे अभी TRAVEL करते हुए थोड़ा टाइम लगेगा, ये EARTH पे पहुंच जाएगी। उसके बाद वहाँ से जो है दूसरी ROCKET मंगाऊंगा, जिसमें जो है कुछ और चीज़ें हैं, जैसे आरसी EXPLORER वाला ROVER है, वो बहुत ज़रूरी है अभी पानी को जो है ढूंढने के लिए। और वहाँ से जो है दस या बारह इंसानों को बुलाऊंगा जो अपने यहाँ पे फैक्ट्रीज में काम कर सके और अभी अपने स्टार्टिंग के जो है फाउंडिंग मेंबर्स हो सके हैं यहाँ के, यहाँ पे जो है इंसानों को बसाने के लिए। और उन्हें जो है मशीन पार्ट्स की फैक्ट्री में भी काम दे दूंगा और पॉलीमर्स की फैक्ट्री में भी और इलेक्ट्रॉनिक्स की फैक्ट्री में भी, और वो भी प्रोड्यूस करने काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि अभी आगे काफ़ी बड़े बड़े काफ़ी अच्छे अच्छे स्ट्रक्चर्स बनने वाले हैं जिनके लिए सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। और उनके लिए घर तो मैं इस वाले DOME के अंदर बना दूंगा। और अभी तो ये DOME भी जो है काफ़ी सारे लगेंगे, यहाँ पे काफ़ी बड़ी COLONY बनने वाली है। तो अभी थोड़ा वेट करते हैं उस ROCKET को EARTH तक पहुँचने देने के लिए। अभी तो सात परसेंट डिस्टेंस से कवर किया है, और उसके बाद फिर जो है नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पे जो है इंसान आके बसने वाले हैं। बाकी आज के लिए फिर इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।